तो आज आज हम आपको बताते हैं कि आप अपना रोल नंबर कैसे निगा सकते हैं हेलो नमस्ते साथिकादाव मैं हूँ आपका अपका अपरिक स्वागत करता हूँ तो कई बाद बच्चों को काफी प्रॉब्लम आती है कि वो अपने जो डॉकुमेंट्स है वो खो देते हैं और उन्होंने अपना रोल नंबर कहीं पर भी नोट नहीं किया होता तो उन्हें य लॉल्मेंट नंबर ही नहीं है तो वो या तो उनके पास एक ही चाला होता है कि वह जाकर हैड आफिस सब्सक्राइब और वहां पर जाके रिक्वेस्ट करें कि हमें हमारा रोल नम्बर निकाल दिया जाए या फिर वह किसी एजन्शी की या किसी एजेंट की बना लेते हैं जो उनसे काफी जाज़ा पैसे चार्ज करते हैं इस काम के लिए हम आपके डॉकुमेंट से निकल वादे हैं और उसको फिर आगे documents को दुवारा apply भी कर सकते हैं तो कैसे निकालेंगे आईए देखते हैं सबसे पहले हमें NIS की official website पर जाना है जैसे sdmis.nas.ac.in जब हम इसमें जाकर जो admissions का कॉलम में सबसे left end पर यह कॉलम आ रहा है admissions के कॉलम में सबसे नीचे find my details तो इस पे जब हम click करेंगे तो देखे कुछ इस तरीके का interface हमारे सामने आ जाएगा और इसमें देखिए हम अपना जो जिस भी हैं बच्चे जितने भी मनिंदर सिंग में आज तक admission लिया है वो सारे के सारे यहां पर हमारे सामने शो हो जाएंगे परन्तु अगर मैं इसके साथ father name या mother name भी डाल दूँगा तो exactly वही मनिंदर सिंग आएगा जो हमें required है तो इतने सारे नामों में से अपने नाम डूडने के बजाए हम तीनों डिटेल डाल देंगे तो हमें exactly वही डिटेल आएगी जो हमें required है यह देखिए यह हमारे पाद कितने सारे मनिंदर सिंग की डिटाल आगी जिसमें सब सारे मनिंदर सिंग है पर father mother name सब के डिफरेंट डिफरेंट आ रहे हैं तो हम क्या कर father name है गुर्जीत सिंग्ध और mother name जो है वह है दलजीत कोर तो देखिए जैसे मैं इसको submit करूँगा अब यह हमारा proper वही student आएगा जिस student की हमें required है इसमें उस बच्चे की पूरी डिटेल आजाएगी क्या रोल नंबर है क्या उसका status एमलव उसमें कब admission लिया था कि सारी की सारी डिटेल हमारे इस तरह किसी भी बच्चे की जो है डिटेल निकाल सकते हैं बस आपको बच्चे का नाम father name और mother name ही डालना है इसके अंदर तो ये पूरी की बूरी डिटेल हमारे सामने आ जाएगी कि देखिए मैंने अभी जो डिटेल डाली थी मनिंदर सिंग ये बच्चे का रोल नंबर आ गया जो admission हुआ है किस class में admission हुआ है दस्वी class में ये father name गुजीत सिंग और mother name दलजीत कोड ये दो यार 22 की registration है और ये इ reference number और enrollment number दोने उसके आ गए तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके कभी documents गुम हो जाते हैं अगर आपको अपना रोल नंबर याद नहीं है तो एनए उसने ये special जो है एक scheme निकाली है जिसमें आप घर बैटे अपना रोल नंबर पता कर सकते हैं ऐसी ही और जानकारी के लि हम आपको नहीं नहीं जानकारियों से अपडेट करवाते रहेंगे तब तक के लिए